Hello friends, welcome to your channel knowledge गुर्दो तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो हमारे चैनल होता है और हमारे चैनल पर जो व्यूज आते हैं चैनल पर या उसके अलग-अलग वीडियो पर जो व्यूज आते हैं वो कहां से आते हैं यह हम जानना चाहते हैं जैसे कि वो औरगैनिक व्यू हैं मतलब YouTube पर साइच करके हमें खोजा जा रहा है उसके बाद हमें देखा जा रहा है हमारे वीडियो को या फिर वो एक्स्टर्नल व्यू हैं जैसे कि एगर हम Facebook पर अपलोड कर रहे हैं वीडियो को YouTube WhatsApp पर अपलोड कर रहे हैं और लोग वहां से उसको देखते हैं तो वो एक्स्टर्नल व्यू होते हैं तो YouTube अक्सर उन वीडियो को प्रमोट करता है जिनकी औरगैनिक व्यू जादा होती है तो हम यह कैसे जानेंगे कि हमारे वीडियो के औरगैनिक व्यू जादा है या फिर हमारे एक्स्टर्नल व्यू जादा है तो उसको जानने के लिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको उपर अपने चैनल के लोगों पर जाना होगा जैसे मेरे चैनल का नाम नौलेज गुड़ देऊ है तो मैं यहाँ पर गया और मैं आप क्लिक करूंगा यूट्यूब स्टूडियो पर यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करने के बाद यह एक डैसबोट खुलेगा डैसबोट के साइड में आपको analytics पर जाके क्लिक करना है अब यहाँ जैसा कि आप देख सकते हो कि यह मेरे last 28 day का दिखा रहा है कि मेरे कितने views हुए हैं, कितना watch time आ रहा है और कितने subscriber एड हुए है नीचे आप देख सकते हो मैंने जो भी 5-6 वीडियो अपलोड की है उनमें कितने-कितने views आया है साइड में यहाँ दिखा रहा हुए कितना watch time उनमें आया है वो दिखा रहा है चुकि हमें देखना है कि हमारे channel पर overall कितने organic view है और कितने external view है तो उसके लिए हमें क्लिक करना होगा see more पे see more पे क्लिक करने एक बाद आप यहाँ जाओगे traffic source option पे traffic source option पे जाने के बाद आपको आना है नीचे यहाँ आप देख सकते हो कि हमारे total view था 294 उसमें YouTube search से हमारा view आया है 172 channel page से हमारा view आया है 36 और यूट्यूब फीचर से हमारा view आया है 34 और हमारा external view है केवल 30 तो देख रहो आप जैसे कि मेरा YouTube search से 59.5 परसेंट है तो यह बहुत अच्छा है अगर चैनल को अगर YouTube चैनल को प्रमोट करता है तो इसके लिए यह अच्छा option है क्योंकि अगर हमारा external ज्यादा होता तो YouTube सुचता है कि यह ठीक नहीं है बट हमारा YouTube search से ज्यादा है तो आप यहां से चेक कर सकते हो कि आपका organic view कितना है यह सारे मेरे organic view है जो कि YouTube search channel page और other YouTube feature है नीचे जो external वाला है वो मेरे आया है Facebook, WhatsApp यह यहां से view आया हुए यह तो हुआ पूरे channel का overall view देखना अगर आप चाहते हो particular किसी वीडियो का देखना कि उस पर कितने organic view आया है तो इसके लिए आपको वीडियो पर क्लिक करना होगा और आप यहां देख सकते हो पर वीडियो के लिए जैसे यह वीडियो मेरा थोड़ा फेमस हुआ था इसको लोगों ने देखा है तो इसके traffic source पर हम जाएंगे आप यह देख रहूं मैं 20 में को मैंने upload किया था और YouTube search से यहां पर 51 व्यूव आया है other YouTube feature से 19 व्यूव आया है external से 18 व्यूव आया है तो यहां पर भी मेरे YouTube search से जो व्यूव आया है वो 51 आया है तो यह भी एक तरीके से बहुत अच्छा है तो मुझे लगता है आप आप जान के होगे कि कैसे आप देख सकते हो कि आपके चैनल पर कितने और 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 एकस्टरनल यूव तो आप ज़्यादा ज़्यादा कोजिस करो कि आपके चैनल पर और और यहीं आपके लिए beneficial होगा और अगर आपका वीडियो लोग बाहर से देख के आते हैं अगर आप कहीं बाहर शेयर करते हो अपने वीडियो को तो लोग उसको देखेंगे ज्यादा से ज्यादा एक मिनिट या दो मिनिट ही देखेंगे और अगर आपको अपने दोस्टों को भेज रहे हो, या अपने गृप में शेयर कर रहे हो, तो विस्यम्म क्या करते हुए, लोग आपके चैनल को सबस्क्राइब नहीं करते हैं, बट अगर आपकी वीडियो को लोग — YouTube से सर्च करके आ रहे हैं देख रहे हैं और उनको वीडियो अच्छा लग रहा है और वो लगबग पूरा वीडियो देख रहे हैं तो मैक्सिमम चांस है कि वह आपके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आसा करता हूं कि आप लोग का चैनल भी मेरी तो चैनल तरह आगे कब होगा कैसे होगा और कितना हमारे सब्सक्राइबर एक हजार कब और कैसे होंगे ठीक है तो आसा करता हूं मैं फिर मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के साथ तो थैंक्यू सो मच प्लीज लाइक और सब्सक्राइब माई चैनल